एक बात नहीं समझ पा रहा हूँ कि पहले की सरकार की समय उननीस सो बासरट, उननीस सो पैसरट, उननीस सो बहतर की भिशन लडाईया हूँ देश पोलियो प्लेग, हैजार टीवी जैसी भैंकर महामारी की चपेट में आया लेकिन सभी का मुफ्त में इलाज हुआ मुफ्त में पुरे देश का ढिका करण हुआ, लोगों ने उन सरकारों पर खरबों की घोटाले की आरोप लगाए, कहा गया कि कालाधन विदेशों में बेजा गया कतित भर्ष्टचार की खूब चर्चा रही, बावजूद इसके देश में बहुत सारे सरकारी कारखाने बग कम्पनियां खड़ी भी, सरकारी अस्वताल, सरकारी कॉलेज, सरकारी स्कूल बने, सरकारी नोकरियों में कोई कमी नहीं रही, लोगों को नोकरियां दी गए जो अब्यक्ति इंटरमेट्रिक पास कर जाता था, उसे घर से बुलाकर नोकरियां दी गए, तंखा में कोई कमी नहीं रही, भर्टा हर वर्ष लगातार बढ़ता था, महंगाई भर्टा एक सो एक्तिश प्रतिशत तक दिया गया, सबसे अधिग वेतन बर्दी छटे बत वेतन अलमान में मिली, सरकारी करमचारियों को पेंचन दिया जाता था, देश की जीडिपी 10% से उपर थी, आखिर तमाम गोडाले और परस्टाचार से गिरी सरकारें या सब कैसे कर लेती थी, जो दिब्य महापुरुष की सरकार नहीं कर पा रही है, जबकि वे वे विदेशों स काला धन वापस ले आए, नोट बंदी से भी देश का काला धन वापस आ गया, जी एस्टी से सरकारी खाजाना भर गया, आपात काली न परिस्तितियों के लिए रिजर्बैड में जमा पैसा निकाल लिया गया, फिर पदा नहीं क्यों 18-18 घंटे काम करने वाले प्रदान मंत सरकारी संपत्यां बिक गई, और दिब्य महापरश्च की सरकार नोकरियां वेतन बत्ते, पेंशन नहीं दे कर, किसान, मजदूर और आम नागरिकों को सिर्फ टेंशन ही दे रही है, कोई युद्ध नहीं हुआ, GDP माइनस में चल रही है, सभी की नोकरियां चली गई, फिर GDP सहाब ने सभी NGO, उद्योग पतियों और देश के नागरिकों से PM केरफंड में पैसा जमा करवा लिया, उस पैसे से क्या कार हुआ, किसी को नहीं पता, देश में बड़ी अजीब स्तिती बनी है, अगर कोई सवाल कर रहा है, तो उसको पाकिस्तानी आदेश दो ही बोला जा मेरे खाल से उन युवाओं को तो अब कम से कम अब जाग जाना चाहिए, जो पड़े लिखे होने का दम होते हैं